Realme 8 series को पिछले महीना इंडिया में लॉन्च किया गया है, जिसमें Realme 8 and 8 Pro smartphone शामिल है। लॉन्च के दौरान Realme Indian CEO Madhav Sheth ने कंफर्म किया था 8 सीरीज के 5G variant भी जल्दी भारत में लॉन्च किया जाएगा। बहुत सारी वेबसाइट पर Realme 8 5G की लिस्टिंग भी हो गया है। जी हाँ दोस्त, अब Realme 8 5G version की टीजर वीडियो भी सामने आ गया है। बोला जा रहा है Realme V13 5G की रिब्रांडेड वर्जन है Realme 8 5G। आज इस वीडियो में Realme 8 5G version की स्पेक्स, लॉन्च डेट और एक्सपेक्टेड प्राइस के बारे में बात करेंगे। हेलो दोस्त, मैं हूं पिनाकी, Biswas Techinfo चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Realme 8 5G की डायमेंशन से शुरुआत करते हैं। इसका जो डायमेंशन आपको मिलेगा 162.5 into seventy four point eight into eight point five M M, मतलब इस फोन में आपको जो मोटाई मिलेगा वो 8.5 एम एम है और इसका वेट होने वाला है 185 ग्राम। Realme 8 5G version में जो डिस्प्ले आपको मिलेगा 6.5 इंच 90 हर्ट्ज डिस्प्ले। लेकिन यहाँ पर एक बात बता दूं, Realme 8 4G version में सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिला था, लेकिन 5G version में एलसीडी पैनल ही मिलेगा। ऐसा ही लीक निकल के आया है। चाइना में लॉन्च हुआ Realme V13 5G की जैसा ही Realme 8 5G की डिस्प्ले होगा। चलिए, अगर बजट कैटेगरी के अंदर 5G phone provide करेगा तो एलसीडी विथ 90 हर्ट्ज ठीक है। दोस्त आप क्या बोलते हो, जरूर कमेंट में बताना। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो plastic frame and plastic body मिलेगा। Realme 8 5G variant में जो हार्डवेयर यूज किया है कुछ ना कुछ डाउनग्रेड किया है। कैमरा में भी डाउनग्रेड किया है। देखिए कैमरा में जो Realme 8 4G में आपको मिला था क्वाड कैमरा सेटअप, लेकिन Realme 8 5G variant में आपको मिलेगा ट्रिपल कैमरा सेटअप। साथ ही साथ 4G variant में 64 मेगापिक्सल की मेन सेंसर की बदलाव करके 48 मेगापिक्सल होने वाला है 5G variant में। कुल मिलाकर यहाँ पर आप 48 प्लस 8 प्लस 2 मेगापिक्सल की ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा Realme 8 5G variant में। कुल मिलाकर यहाँ पर भी Realme 8 Pro 5G 4G के मुकाबले डाउनग्रेड किया है। Realme 8 4G version की तरह फ्रंट में भी आपको 16 मेगापिक्सल की इन डिस्प्ले कैमरा मिलेगा। बैटरी की बात करें तो यहाँ पर कुछ बदलाव नहीं किया है। Realme 8 4G की तरह ही Realme 8 5G version में भी 5000 एमएएच की बिग बैटरी के साथ 30 वाट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी मिलेगा। टीजर वीडियो के जरिए Realme 5G phone का जो बैक पैनल दिखा गया है वहां पर ग्रेडियंट फिनिश के ब्लैक शेड के साथ किसी तरह की टैग यूज नहीं किया है। मतलब जो dare to live tagline Realme phone use करता है Realme 8 5G variant में आपको देखने को नहीं मिलेगा। प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर Realme ने मीडियाटेक की एंट्री लेवल की 5G processor use किया है। जी हाँ दोस्त, मीडियाटेक की डायमेंसिटी 7000 एसओसी मिलेगा। Realme 8 में आपको मीडियाटेक की G95 processor मिला था, लेकिन यहाँ पर आपको 5G देने के लिए यहाँ पर आपको मीडियाटेक की डायमेंसिटी 7000 प्रोसेसर मिलेगा। ये एंट्री लेवल का प्रोसेसर है, लेकिन अच्छा है। एंट्री लेवल 5G phone के लिए फोन ये प्रोसेसर बहुत ही अच्छा है। जानकारी के अनुसार Realme 8 5G version में LPDDR4X version की six G B and eight G B RAM, UFS 2.1 की sixty four and one twenty eight G B ROM variant भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा side mounted fingerprint scanner, USB type C, dual speaker, Android 11 with Realme UI 2.0 की लेयरिंग, ऐसा कुछ फीचर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहीं पर एक बात बता दूं, Realme 8 4G variant पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, जबकि 5G पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा। लॉन्चिंग की अगर बात करें तो realme ने ऐलान किया है ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल थाईलैंड में Realme 8 5G version launch होगी, लेकिन ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को इंडिया में लॉन्च होगा या नहीं इसके बारे में खुलासा नहीं किया है। दोस्त, इसके बारे में आपका क्या विचार है जरूर कमेंट में बताना। प्राइस भी खुलासा नहीं किया है। लीक के अनुसार Realme 8 5G का प्राइस अंडर ट्वेंटी थाउजेंड होगा। दोस्त, आपका क्या ख्याल है, इसका प्राइस अंडर ट्वेंटी थाउजेंड होगा या इस, इससे ज्यादा? आप जरूर कमेंट में बताना। अगला वीडियो देखने के लिए मैं आपको आमंत्रित करता हूँ। मुझे आशा है आप अच्छे रहेंगे, खुश रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे। अलविदा, नमस्ते और आदाब।